प्रिय भैया बहनों, मैं उपस्थित हूँ कक्षा सात की हिंदी का क्लास लेकर के। पिछले क्लास में हमने पाठ तीन के प्रश्नोत्तर पूरे किए थे और मैं आशा करता हूँ कि आप सबने पाठ तीन का जो गृह कार्य था वो आपने अपनी पक्की कॉपी में पूरा कर लिया होगा। सारे प्रश्नोत्तर आपने पूरे कर लिए होंगे। तो आज हम नया पाठ शुरू करने जा रहे हैं, पाठ चार, जिसका नाम है कठपुतली। कठपुतली का जैसे कि नाम से पता चल रहा है, कठपुतली यानी कि कठ मतलब होता है लकड़ी और पुतली मतलब जिसके ऊपर कपड़े लपेटे होते हैं। तो एक लकड़ी की गुड़िया होती है, गुड़िया से खेलते हैं ना बच्चे, छोटी गुड़िया बना करके, और उसके ऊपर कपड़े लपेटे होते हैं, उनको रूप दिया जाता है, तो उसको बोलते हैं कठपुतली। ये आप जैसे स्क्रीन पे देख रहे हैं ना, और हो सकता है आपके गली में भी कई बार कठपुतली का खेल दिखाने वाले आते हैं, तो वो भी आए होंगे, तो आपने खेल भी वो देखा हो। तो आज हम इस पाठ को पढ़ने जा रहे हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि ये जो एक पुतली है नीचे बनी हुई है ना, ये महिला की जैसे बनी हुई है, कपड़े पहने हुए हैं, ये लकड़ी की होती है और इसके देखो धागे बंधे हुए हैं हाथों पे भी है ना, सिर पे भी, पैर पे भी, और ये ऊपर सारी जो उंगलियां हैं, उंगलियों पे जो खेल दिखाने वाला होता है ना, वो अपनी उंगलियों पे इन धागों को लपेट लेता है और वो जो जो धागा हिलाता है फिर वो पुतली का वो वो अंग हिलता है, तो यानी कि वो अपना खेल दिखाता है। तो पुतलियाँ किसके इशारे पर नाचती हैं? उन धागों के इशारों पर नाचती हैं। और जो जिस उंगली पे लपेटा होता है धागा, वो उंगली जैसे हिलती है तो पुतली भी हिलती है। तो धागों के इशारे पर पुतलियाँ नाचती हैं, यानी कि धागों से बंधी होती हैं। तो पुतलियाँ अपने मन की कुछ बात कहना चाहती हैं इस पाठ में। तो जो लेखक है उसने क्या बताया है कि पुतलियाँ क्या बात करती हैं। तो इस कविता के जो लेखक हैं उनका नाम है भवानी प्रसाद मिश्र। ये आप देख रहे हैं स्क्रीन पे देख रहे हैं नाम। तो भवानी प्रसाद मिश्र जी ने ये कविता लिखी है जिसका नाम है कठपुतली। उन्होंने कठपुतली की जो मन की बात है वो इस कविता में बताई है। तो आइए शुरू करते हैं पाठ कठपुतली। कठपुतली गुस्से कठपुतली गुस्से से उबली, बोली ये धागे क्यों हैं मेरे पीछे आगे, इन्हें तोड़ दो, मुझे मेरे पाँवों पर छोड़ दो। तो वो जो कठपुतली थी वो गुस्से से उबली, यानी कि उसको बहुत गुस्सा आया। उसने कहा कि ये देखो मेरे चारों तरफ धागे हैं, मेरे हाथों पे भी धागे बंधे हुए हैं, या मैंने आपको पहले बताया था ना, ये पैरों पे भी धागे बंधे हुए हैं, ये सिर पे भी धागे बंधे हुए हैं, सब जगह धागे बंधे हुए हैं। तो कहने का ये मतलब है कि वो जो कठपुतली थी वो बंधन में नहीं रहना चाहती थी, यानी कि वो स्वतंत्र होना चाहती थी।
तो उसके मन में, उसके ये मन में आया और वो गुस्से से उबली कि ये धागे क्यों हैं, मेरे आगे पीछे बंधे हुए हैं, इनको तोड़ दो, यानी कि मुझे स्वतंत्रता दे दो, मैं इन बंधनों में नहीं रहना चाहती, मैं आज़ाद होना चाहती हूँ। क्योंकि सबको आज़ादी अच्छी लगती है ना, हम सबको भी आज़ादी अच्छी लगती है कि हम अपनी मर्ज़ी से करें, कुछ भी करें, है ना। तो वो जो कठपुतली थी वो भी यही सोच रही थी कि मेरे को मेरे पाँवों पे खड़ा होने दो, क्योंकि मेरे को अभी तो ये धागे धागे नचाते हैं मेरे को, जो कठपुतली वाला होता है वो मेरे को नचाता है उंगलियों से, लेकिन मेरे को मेरे पाँव पर खड़े होना है, यानी कि मेरे को मेरे अस्तित्व पर खड़े होना है, तो इसलिए मुझे ये धागे बंधन सब तोड़ दो। सुनकर बोली और और कठपुतलियाँ की हाँ हाँ बहुत दिन हो गए हमें अपने मन के छंद छुए। हाँ, अब ये एक एक कठपुतली के मन में विचार आया था कि मेरे को स्वतंत्र होना है ना, मेरे को अपने पैरों पे खड़े होना है, मेरे सारे बंधन तोड़ दो। तो ये बात सुन करके वो जो दूसरी कठपुतलियाँ थी ना, वो भी सारी क्या कहने लगी, वो भी कहने लगी हाँ हाँ तेरी बात सही है, तेरी बात सबसे अच्छी है। क्या कि हाँ हमें भी अपने बहुत दिन हो गए अपने मन के छंद छुए, यानी कि वो दूसरी कठपुतलियाँ थी वो भी आज़ाद होना चाहती, वो कहती थी हाँ हमें भी अपने मन के छंद छुए का मतलब होता है कि हमें भी अपने मन की बात करने का अवसर मिलना चाहिए। तो वो भी चाहती थी कि हम भी आज़ाद हो जाएं, हमारे भी ये बंधन तो टूट जाएं, हम भी अपने पैरों पे खड़ा हो जाएं और हम भी स्वतंत्र स्वतंत्रता का अनुभव करें और हम अपनी मर्ज़ी से सब कुछ करें, क्योंकि अभी तो हम अपनी मर्ज़ी से कुछ कर नहीं सकती। तो वो एक कठपुतली के मन में ये विचार आया था, तो उसकी बात सुन करके दूसरी कठपुतलियाँ भी सब तैयार होगी आज़ाद होने के लिए। मगर पहली कठपुतली सोचने लगी ये कैसी इच्छा मेरे मन में जगी। पर वो जो पहली कठपुतली थी ना, वो सोचने लगी अरे ये क्या हो गया, मैंने तो मेरी स्वतंत्रता के लिए लिए ही मेरे मन में इच्छा जगी थी, ये तो मेरी बात सुन करके ये सब स्वतंत्र होने लग गई, सारे स्वतंत्रता की इच्छा करने लग गई। तो सारी स्वतंत्र हो जाएंगी तो क्या होगा, सारों के बंधन तोड़ देंगे तो आगे क्या होगा, यानी कि स्वतंत्रता प्राप्ति हो जाएगी तो अपने पैरों पर कैसे खड़े होंगे, क्योंकि अब उसके ऊपर सारी कठपुतलियों की जिम्मेवारी आ गई। तो वो सोचने लगी कि मेरे मन में ऐसी इच्छा क्यों जग गई, क्योंकि अब ये सारी स्वतंत्र होंगी, सारी स्वतंत्र होंगी तो ये अपनी मर्ज़ी से काम करेंगी और अपनी मर्ज़ी से काम करेंगी तो कुछ गलत ना कर बैठें, इसलिए उसके मन में ये डर भी हो गया और उसके ऊपर जिम्मेवारी भी आ गई, क्योंकि उसके कारण ही सारी कठपुतलियों का मन में ये इच्छा जागी थी कि हम स्वतंत्र हो जाएं, हमारे सारे बंधन टूट जाएं। तो इस प्रकार ये छोटी सी कविता थी, लेकिन बहुत अच्छी कविता थी। ये कविता आपकी पूरी हो गई और इसके प्रश्न उत्तर हैं।
ये आप इसके कविता से जो प्रश्न है, कठपुतली को गुस्सा क्यों आया, पहला प्रश्न है। फिर दूसरा प्रश्न है, कठपुतली को अपने पाँवों पर खड़े होने की इच्छा है लेकिन क्यों नहीं खड़ी होती। और तीसरा प्रश्न है, पहली कठपुतली की बात दूसरी कठपुतलियों को क्यों अच्छी लगी। और चौथा प्रश्न है, पहली कठपुतली ने स्वयं कहा कि ये धागे क्यों हैं मेरे पीछे आगे, इन्हें तोड़ दो, मुझे मेरे पाँवों पर छोड़ दो। तो फिर वह चिंतित क्यों हो गई कि ये कैसी इच्छा मेरे मन में जगी। नीचे दिए गए वाक्यों की सहायता से अपने विचार व्यक्त करने हैं। तो ये नीचे जो वाक्य दिए हैं, उसने दूसरी कठपुतलियों को जिम्मेदारी महसूस होने लगी, उसे शीघ्र स्वतंत्र होने की चिंता होने लगी। वह स्वतंत्रता की इच्छा को साकार करने और स्वतंत्रता को स्वतंत्रता को हमेशा बनाए रखने के उपाय सोचने लगी। वह डर गई क्योंकि उसकी उम्र कम थी। तो इस प्रकार ये चारों जो वाक्य दिए हैं, इनके आधार पर इसका उत्तर हमें देना है। तो ये कविता से आगे के ये जो चार प्रश्न है ना, मैं इस वीडियो के साथ इसकी पीडीएफ फाइल भेज रहा हूँ। तो आपको ये चार प्रश्नों के उत्तर आज आपको गृह कार्य के रूप में करने हैं। शेष जो प्रश्न है कविता से आगे के और उसके बाद में अनुमान और कल्पना के, फिर भाषा की बात के, ये हम अगले कलांश में, अगले कलांशों में करेंगे। ठीक है, जय हिंद, जय भारत।